दोस्तों, भदोही उत्तर प्रदेश की सीतामढ़ी का वीडियो आपने देखा होगा, जिसमें मैंने आपको प्रचलित लोक मान्यता के अनुसार सीता जी के भूमि प्रवेश स्थल का दर्शन करवाया था, जिसे आपने बहुत सराहा।
जो लोग ramayan में श्रद्धा व विश्वास रखते हैं ये तीर्थस्थली है, क्योंकि यहाँ उन्हें दर्शन होते हैं महर्षि वाल्मीकि के आश्रम।
उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन दोस्तों, इस विषय पर कुछ भ्रम भी बन गए हैं। पहला ये कि कुछ भाई मुझसे कह रहे हैं कि सीतामढ़ी तो बिहार में है, तो आप इसे उत्तर प्रदेश में क्यों बता रहे हैं? तो दोस्तों, इसके लिए पहले हमें सीतामढ़ी का अर्थ जानना होगा। सीतामढ़ी का अर्थ है सीता जी का देवालय, यानी सीता जी के जितने भी देवस्थान हैं उन्हें हम सीतामढ़ी कह सकते हैं। तो बिहार में जो सीतामढ़ी है वो सीता जी का जन्मस्थान माना जाता है, जहां वे धरती के गर्भ से उत्पन्न हुई थी। और भदोही उत्तर प्रदेश का सीतामढ़ी लोक मान्यता के अनुसार वो स्थान है जहां वे धरती में समाहित हुई थी। इसी तरह कमेंट्स में कई लोगों ने मुझसे पूछा है कि महर्षि वाल्मीकि के आश्रम तो देश भर में जगह-जगह बने हैं, तो इनमें महर्षि वाल्मीकि का असली आश्रम कौन सा है? और कई लोगों ने कमेंट किया है कि आपने गलत sita samahit sthal दिखाया है, जबकि असली sita samahit sthal तो नेपाल में है, या बिठूर में, या राजस्थान की बड़ी सादड़ी में, या अमृतसर में, या इसी तरह अन्य स्थानों पर है। कुछ ने कहा है कि ramayan सीरियल में दिखाया गया है कि सीता जी अयोध्या में ही राम दरबार की भूमि में समाहित हुई थी। तो प्रश्न उठता है कि इनमें से वो स्थान कौन सा है जहां वास्तव में देवी सीता ने भूमि में प्रवेश किया था। तो आज के इस Video में मैं आपको आपके उन सभी प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयास करूंगा, इसलिए इसे अच्छे से समझने के लिए कृपया Video को बिना स्किप किए पूरा देखें। दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि मेरा उद्देश्य इनमें से किसी स्थान से जुड़ी किसी की भी भावना को आहत करना नहीं है। जहां तक बात है जगह-जगह पर महर्षि वाल्मीकि के आश्रमों की, तो ऐसा होना स्वाभाविक है, क्योंकि जो ऋषि मुनि हुआ करते थे वो भ्रमण करते हुए निवास करते थे और महर्षि वाल्मीकि ने जो ramayan लिखी वो रामकथा सभी जनमानस तक पहुंचे और भगवान श्री राम का आदर्श व्यक्तित्व सभी जाने। इसके लिए संभव है कि महर्षि वाल्मीकि संपूर्ण भारत में घूमे और जहां-जहां वे रुके वहां उन्होंने अपने आश्रम बनाए, तो इसमें कोई भ्रम नहीं होना चाहिए। इसलिए उन सभी वाल्मीकि आश्रमों का महात्म्य समान है, क्योंकि उस हर एक आश्रम में महर्षि वाल्मीकि के मुख से भगवान श्री राम का यशोगान हुआ है, चाहे वो राजस्थान का हो या पंजाब का, उत्तराखंड का हो या उत्तर प्रदेश का, नेपाल का हो या किसी अन्य स्थान पर। परंतु अब प्रश्न है कि महर्षि वाल्मीकि के आश्रम तो जगह-जगह हो सकते हैं, लेकिन sita samahit sthal तो एक ही हो सकता है।
इसी पर आज हम चर्चा करेंगे। तो शुरुआत हम करते हैं अयोध्या की राजसभा से। क्या सीता जी का भूमि प्रवेश अयोध्या में हुआ था? रामानंद सागर के टीवी सीरियल ramayan में सीता जी के भूमि प्रवेश का दृश्य अयोध्या की राजसभा में ही दिखाया गया है, इसलिए कई लोग इसे ही प्रामाणिक मानकर भ्रमित हो गए हैं। लेकिन इस सीरियल में जो कथानक है वो केवल वाल्मीकि रामायण से ही नहीं बल्कि अन्य प्रचलित राम कथाओं से भी लिए गए हैं, जबकि राम कथा की प्रामाणिक जानकारी केवल वाल्मीकि रामायण और उस पर आधारित ग्रंथों से ही मिल सकती है। जहां तक बात है सीता जी के भूमि प्रवेश की, तो वाल्मीकि रामायण के उत्तरकांड में सत्तानवें सर्ग में ये घटनाक्रम है। इसके बाद अट्ठानवें सर्ग में देवी सीता के वियोग से शोक में संतप्त राम और जहां ये घटनाक्रम हुआ था वहीं पास में महर्षि वाल्मीकि की कुटी में श्री राम के रात्रिवास का वर्णन है। उसके बाद निन्यानवें सर्ग में उनके पुनः अयोध्या आगमन का वर्णन है, यानी जहां ये घटनाक्रम हुआ था वहां से पुनः लौटकर अयोध्या आने का अर्थ हुआ कि ये घटनाक्रम अयोध्या में नहीं बल्कि अयोध्या नगर से बाहर हुआ था, वो स्थान जहां महर्षि वाल्मीकि की कुटी भी थी। तो क्या यह सीता जी के भूमि प्रवेश का स्थान महर्षि वाल्मीकि का कोई आश्रम था? यदि हाँ तो कौन सा आश्रम, और अगर नहीं तो वो स्थान क्या था? इस विषय पर भ्रमित होने का कारण है कि इंटरनेट पर मौजूद कुछ वीडियोस में ये बताया गया है कि नेपाल के चितवन क्षेत्र में जो महर्षि वाल्मीकि का आश्रम है वहां देवी सीता भूमि में समाहित हुई थी। कुछ वीडियोस बताते हैं कि कानपुर के पास बिठूर के valmiki ashram में सीता भूमि में समाहित हुई थी। यही मान्यता कुछ वीडियोस में राजस्थान में प्रतापगढ़ के पास बड़ी सादड़ी के valmiki ashram से जोड़कर दिखाई गई है, और इसी तरह अन्य कई वाल्मीकि आश्रमों से भी इस घटनाक्रम को जोड़कर देखा जाता है। तो इस विषय पर दर्शक का भ्रमित होना स्वाभाविक है। सबसे पहले हम बात करते हैं नेपाल में चितवन क्षेत्र के valmiki ashram की, जिसके बारे में मान्यता है कि लक्ष्मण ने यहीं पर देवी सीता को छोड़ा था और देवी सीता ने यहीं पर लव और कुश को जन्म दिया था और यहीं वे भूमि में समाहित हुई थी। लेकिन कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देखा जाए तो इस महर्षि valmiki ashram को लेकर ये मान्यताएं बिल्कुल भी तर्कसंगत नहीं लगती। पहली तो ये कि लक्ष्मण ने जहां देवी सीता को छोड़ा था वहां गंगा नदी का प्रवाह था। वाल्मीकि रामायण में लक्ष्मण द्वारा सीता जी को गंगा पार छोड़ने का वर्णन है, लेकिन इस क्षेत्र में गंगा जी नहीं बहती। यहां तक कि अयोध्या से चितवन क्षेत्र के मार्ग में कहीं पर भी गंगा जी नहीं है। यही बात राजस्थान के बड़ी सादड़ी के सीता अभयारण्य के बारे में भी है।
वो स्थान भी गंगा जी से बहुत दूर होने के कारण महर्षि वाल्मीकि का वो आश्रम नहीं हो सकता जहां लक्ष्मण ने उन्हें छोड़ा था। वस्तुतः वहां दो जलकुंडों से बहने वाली जलधारा को सीता नदी कहा जाता है। इसी कारण इस अभयारण्य का नाम सीता अभयारण्य रख दिया गया। अब बात करते हैं कानपुर में बिठूर के valmiki ashram की। बिठूर वो पवित्र स्थान जिसकी मान्यता मानव सृष्टि से जुड़ी है और ब्रह्मा जी के पुत्र स्वयंभुव मनु और उनके पुत्र उत्तानपाद और पौत्र ध्रुव की राजधानी रही है। गंगा के किनारे स्थित इस नगर के valmiki ashram से भी ऐसी ही मान्यता जुड़ी है। जैसा कि पिछले Video में मैंने आपको इस आश्रम का दर्शन करवाकर बताया था कि ये पावन स्थान महर्षि वाल्मीकि का जन्म स्थान भी है और यहीं पर उन्होंने आदि काव्य ramayan की रचना की शुरुआत की। तो संभव है कि लक्ष्मण ने देवी सीता को गंगा पार करवाकर इसी क्षेत्र में छोड़ा हो, लेकिन यह स्थान भी देवी सीता का भूमि में प्रवेश स्थल नहीं हो सकता। यहां पर लगे सरकारी बोर्ड पर भी यही लिखा है कि यहां श्री राम द्वारा परित्यक्त सीता जी रही थी। यहीं उन्होंने लव और कुश को जन्म दिया। यहां एक कुंड भी बना है जिसे सीता कुंड कहा जाता है, लेकिन सरकारी बोर्ड या शिलापटों पर कहीं पर भी यह नहीं लिखा कि यहां देवी सीता जी ने भूमि में प्रवेश किया था। वाल्मीकि रामायण के अनुसार भी ये स्थान सीता जी का भूमि प्रवेश स्थल नहीं हो सकता। और यही नहीं बल्कि महर्षि वाल्मीकि का कोई भी आश्रम सीता जी का भूमि प्रवेश स्थल नहीं हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता? जब राम दरबार भी नहीं और महर्षि वाल्मीकि का कोई आश्रम भी नहीं तो सीता जी का भूमि प्रवेश का वो स्थान कौन सा है? तो इसके जवाब के लिए हमें ध्यान देना चाहिए कि वाल्मीकि रामायण में इस बारे में क्या लिखा है, क्योंकि मूल काव्य तो वही है। और आपको जानकर आश्चर्य होगा कि वाल्मीकि रामायण के अनुसार सीता जी का भूमि प्रवेश अश्वमेध यज्ञ के समय ही हुआ था। ramayan के उत्तरकांड में सर्ग छियानवे से निन्यानवे तक इसी कथा का वर्णन है। इस कथा के अनुसार भगवान राम ने अयोध्या से दूर एक पवित्र वन में अश्वमेध यज्ञ का आयोजन किया था। इस यज्ञ में महर्षि वाल्मीकि सहित अनेक ऋषियों और नागरिकों को आमंत्रित किया गया था। महर्षि वाल्मीकि ने लवकुश द्वारा श्री राम के समक्ष राम कथा गायन करने का उचित अवसर जानकर वे सीता जी और लवकुश को लेकर यज्ञ स्थल पर गए। वे यज्ञ में आए अन्य ऋषियों के निवास के लिए बनाई गई कुटियों से कुछ दूरी पर एक कुटी में रहने लगे।
यहीं यज्ञ स्थल पर लवकुश ने ramayan का गायन किया था, जिसे सुनकर भगवान श्री राम को ज्ञात हुआ कि वे दोनों सुकुमार उन्हीं के पुत्र हैं। भगवान राम ने लवकुश को बिना किसी संशय के अपना पुत्र तो स्वीकार किया, परंतु लोकापवाद को मिटाने के लिए महर्षि वाल्मीकि को सीता जी के साथ यज्ञ स्थल पर बुलाया ताकि सीता जी अपनी शुद्धता को प्रमाणित कर सकें। निर्धारित समय पर भगवान राम यज्ञ स्थल पर गए और उन्होंने सब ऋषियों को भी वहां बुला लिया। ये छियानवेवें सर्ग के प्रथम श्लोक में वर्णित है। इसके बाद श्लोक संख्या 6 से 8 तक लिखा है कि इस समाचार को सुनकर वहां दूर दूर से आए हजारों ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, राक्षस, वानर, महात्मा आदि सभी देवी सीता की शपथ देखने वहां एकत्रित हो गए। जो लोग मानते हैं कि सीता जी राम दरबार में भूमि में समाहित हुई थी, वे ध्यान दें कि इतने हजारों लोग भला राम दरबार में कैसे समा सकते हैं। वाल्मीकि रामायण के अनुसार जब देवी सीता जी ने अपनी शुद्धता को प्रमाणित करने के लिए पृथ्वी माता से अपनी गोद में स्थान देने की प्रार्थना की तो धरती फट गई और भूगर्भ से सिंहासन पर विराजमान पृथ्वी माता यज्ञ स्थल पर प्रकट हुई। जब देवी सीता उस सिंहासन पर बैठकर रसातल जाने लगी तो आकाश से देवता पुष्पों की वर्षा करने लगे। इससे भी पता चलता है कि यह घटनाक्रम खुले आकाश के नीचे हुआ था। उस समय भगवान राम, जैसा कि सीरियल में दिखाया गया है, वैसे राज सिंहासन पर नहीं बैठे थे, बल्कि वाल्मीकि रामायण के अनुसार वे यज्ञ स्थल की भूमि पर यज्ञ दीक्षा की लकड़ी हाथ में पकड़े हुए बैठे थे। इस घटना को देखकर उनकी आंखों में आंसू आ गए और उन्होंने उदासी और दुख से युक्त चेहरा नीचे झुका लिया था। निन्यानवेवें सर्ग में यज्ञ समाप्त होने पर भगवान राम के अयोध्या प्रस्थान का बड़ा ही मार्मिक वर्णन किया गया है। इन प्रबल प्रमाणों से यह सिद्ध होता है कि सीता जी का भूमि प्रवेश राज दरबार में नहीं हुआ था, बल्कि अयोध्या से दूर वन में यज्ञ स्थल पर हुआ था। अब प्रश्न है कि ये यज्ञ स्थल कहाँ था? ये तो सिद्ध है कि यज्ञ स्थल अयोध्या से दूर था, लेकिन महर्षि वाल्मीकि के आश्रम में भी नहीं था, क्योंकि महर्षि वाल्मीकि को तो स्वयं इस यज्ञ में आमंत्रित किया गया था। हाँ, जहां यज्ञ हुआ था वहीं महर्षि वाल्मीकि की कुटी अवश्य थी, क्योंकि सभी आगंतुक ऋषियों के ठहरने के लिए वहां कुटियां बनाई गई थी। ना ही ये स्थान नेपाल का चितवन क्षेत्र था, क्योंकि कौन राजा अपने राज्य विस्तार का यज्ञ अपने राज्य में ना करके अपने ससुराल में करेगा, और वो भी तब जब उसने अपनी पत्नी का परित्याग कर दिया हो।
तो सीता जी का भूमि प्रवेश चितवन क्षेत्र में होना बिल्कुल भी तर्कसंगत नहीं लगता। तो ये स्थान कौन सा था? जैसा कि पिछले वीडियो में आपने देखा, उत्तर प्रदेश के भदोही में स्थित सीतामढ़ी लोकमान्यता के अनुसार sita samahit sthal के रूप में तर्कसंगत लगता है। ये स्थान गंगा नदी के पास होने के कारण खेती के लिए अत्यंत उपयोगी है, किंतु उस स्थान की पवित्रता को ध्यान में रखते हुए प्राचीन राजवंशों ने वहां खेती नहीं करने दी। उस विस्तृत भूमि को पवित्र गोचर भूमि के रूप में ही आरक्षित रखा। कलयुग के प्राणियों पर कृपा करने के लिए ही भगवती देवी सीता ने अपनी लीला स्थली की महिमा को प्रकट करने के लिए एक त्यागी विरक्त संत को दर्शन देकर पावन धाम के रूप में विकसित करने का आदेश दिया। ये बात पहले वाले वीडियो में बताई जा चुकी है। उस वीडियो में मंदिर का निर्माण 24 वर्ष पहले हुआ बताया गया है, लेकिन किसी भी तीर्थ की महिमा और उसकी प्राचीनता व नवीनता का निर्धारण केवल वहां के भवन निर्माण से नहीं हो सकता, क्योंकि वास्तविक तीर्थ तो भूभाग ही होता है, वो धरती और वहां की मिट्टी ही होती है। सीतामढ़ी में मंदिर निर्माण कार्य शुरू होने से पहले भी ये सीतामढ़ी sita samahit sthal के रूप में प्रसिद्ध था। गीता प्रेस की पत्रिका कल्याण का तीर्थांक सन उन्नीस सौ सत्तावन में प्रकाशित हुआ था, उसमें भी सीतामढ़ी का वर्णन है। आज से तिरसठ वर्ष पूर्व के तीर्थांक का यह विवरण परंपरागत लोक मान्यता के आधार पर लिखा गया था, इसलिए भदोही उत्तर प्रदेश में स्थित सीतामढ़ी की पावन भूमि ही वो वास्तविक तीर्थ प्रतीत होता है जहां सीता जी धरती के गर्भ में समाई थी। जय श्री राम।
दोस्तों, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करें और नए वीडियोस की नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल के आइकन पर क्लिक करें।